Hey guys, welcome back to the channel. This is Sai dental vlogs और आज एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट के बारे में बताने जा रहा हूँ जो कि रियली मतलब BURNING SENSATION को कम करने में इतना हेल्प करता है और इतना ज़्यादा वाइट लीजन्स को कम करने में हेल्प करता है। उसका इफेक्ट मैं पिछले फोर इयर्स से नोटिस कर रहा हूँ एंड इट्स रियली इफेक्टिव। तो जी हाँ, आज हम बात करेंगे कोएंजाइम क्यू टेन के बारे में, जो कि हमारे बॉडी में नेचुरली प्रोड्यूस होता है, प्लस मेडिसिन के फॉर्म में भी विभिन्न डिफरेंट कॉम्बिनेशंस में मिलता है मार्केट में। तो हम लोग तो बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट्स खाते हैं, जैसे कि एस एम फाइबर हो गया, टर्मिक्योर हो गया, बीटा कैरोटीन हो गया, ब्लैक ग्रेप सीड एक्सट्रैक्ट हो गया, लाइकोपीन हो गया, जो सबकी सबसे ज़्यादा यूज़ होता है मार्केट में। तो इतने सारे फॉर्मुलेशंस मैं पेशेंट्स को दे चुका हूँ, मतलब पिछले यू कैन सी मतलब 2010 से मैं दे रहा हूँ। हिमालय ड्रग्स का ऑक्सीटार्ड हो गया, मैकटोटल हो गया, वीकोर हो गया, इतने सारे एंटीऑक्सीडेंट्स में जो कंपोनेंट्स हैं, जो इंडिविजुअल कंपोनेंट्स होते हैं ना, एक एंटीऑक्सीडेंट क्या करता है बेसिकली आपके बॉडी में फ्री रेडिकल्स को रिड्यूस करता है। अब फ्री रेडिकल्स क्या होता है, जो भी हमारे बॉडी में टॉक्सिन होते हैं उसकी वजह से फ्री रेडिकल बनते हैं बॉडी में, जो कि कैंसर प्रोड्यूस करते हैं, एजिंग करवाते हैं, आपकी मेमोरी लॉस कराते हैं, हार्ट डिजीज करवाते हैं, एल्जीमर्स डिजीज कराते हैं, पार्किंसन डिजीज कराते हैं, फाइब्रोमायल्जिया कराते हैं, कितनी सारी बीमारियां, डायबिटीज। तो ये सब क्या होता है, जो फ्री रेडिकल्स है हमारे बॉडी को हार्म करते हैं। तो हम एंटीऑक्सीडेंट्स क्यों खाते हैं बेसिकली, ताकि ये फ्री रेडिकल्स कैंसर सेल्स कम हो जाए बॉडी में। अब हम तो जानते हैं डिफरेंट डिफरेंट मार्केट में अवेलेबल है, जो मैंने आपको नाम बताया। तो कोएंजाइम क्यू टेन जो उसका है, जो कंपोनेंट है, ये सबसे ज़्यादा देखा गया है कि बेनिफिशियल है BURNING SENSATION में। इसका जो BURNING SENSATION का कम करने का कैपेबिलिटी है, वन कैप्सूल आप अगर लेंगे कोएंजाइम क्यू टेन का तो थ्री वीक्स के अंदर बहुत मतलब आपको अच्छा रिजल्ट मिलता है। ये थ्री वीक्स के अंदर आपको it will reduce the BURNING SENSATION like anything. Cancer patient जो भी है वो कोएंजाइम क्यू टेन डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब करते हैं। अब उसका डोसेज क्या है, यूजुअली कोएंजाइम क्यू टेन जो फिफ्टी टू हंड्रेड एम जी के इसमें आता है कैप्सूल्स में, और जो सबसे जो कम डोज है ये भी इफेक्टिव होता है, ऐसा मतलब कि नहीं वो हाई डोज लेना है। तो कोएंजाइम क्यू टेन का हर सिस्टम बॉडी के उसमें इफेक्टिव होता है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इफेक्ट होता है उसका हार्ट के ऊपर। हार्ट में जिसके हार्ट की मसल्स होती हैं उसको स्ट्रेंथनिंग होती है उसकी, जितने भी हमारे कोलेस्ट्रॉल बॉडी में है उसको कम करता है ये, ठीक है। दूसरा आ गया ब्रेन। ब्रेन में जितने भी न्यूरॉन न्यूरॉन्स है, न्यूरल कनेक्शंस बनाता है ये। ब्रेन में जो हमारा अल्जाइमर्स डिजीज कॉज करने के जो फ्री रेडिकल्स हैं उसको रिड्यूस करता है, पार्किंसन डिजीज कम करता है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट जो जीआईटी होता है हमारा उसमें भी इंप्रूवमेंट्स लाता है। तो ओरल म्यूकोसा में पर्टिकुलरली देखा गया है कि जब हमारी ओरल म्यूकोसा में थिनिंग हो जाती है, जितने भी सारे ऑटोइम्यून डिसऑर्डर्स होते हैं जैसे कि लाइकन प्लानस हो गया, ओएसएमएफ हो गया। बेसिकली ओएसएमएफ तो सेल्फ इंड्यूस होता है गुटखा खाने से, उसमें भी बर्निंग होती है। बेसिकली इसमें फंडा क्या है कि हमारा जो म्यूकोसा होती है थिन हो जाती है माउथ के अंदर। तो क्या होता है कि जब भी थिन होती है एंड हम जितना भी फूड प्रोडक्ट्स खा रहे हैं, चाय कॉफ़ी नाश्ता कर रहे हैं, तो anyhow we are eating and जब थिन म्यूकोसा हो जाती है, कुछ भी तीखा खाते हैं तो उसमें इंजरी होती है and as a result of the injury हमारे बॉडी में कीमोटैक्सिस होता है, उस एरिया में इन्फ्लेमेशन होता है, तो इसलिए जलता है खाना खाने के टाइम में। तो ये जो जलन कम करने का जो पावर है कोएंजाइम क्यूटेन का, वो बहुत अच्छा देखा गया है। अगर आपको BURNING SENSATION है पिछले दो तीन सालों से, तो आप कोई भी एंटीऑक्सीडेंट खरीदें जो कि जिसमें कोएंजाइम क्यूटेन है, टाटा वन एम जी में अवेलेबल है, आप खाएँ, आप बिलीव करेंगे थर्टी डेज के अंदर आपका जो BURNING SENSATION है more than fifty percent reduce होगा। अच्छा, अब इसको आपको सवाल आएगा मन में, हमको कितने दिन तक करता हूँ कि जितने भी पेशेंट्स मैं देख चुका हूँ, six months minimum single dose tablet या कैप्सूल खाना बहुत ज़रूरी है। उससे ही आपके बॉडी में इफेक्टिव जो फ्री रेडिकल रिडक्शन होगा, प्लस आपके बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट्स की मात्रा बढ़ेगी, आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी, रेजिस्टेंस पावर बढ़ेगी। तो ये आप कोएंजाइम क्यू टेन ट्राई करके देखें अगर आपको BURNING SENSATION है। पर हालाँकि अगर आप किसी डॉक्टर को दिखाएँ वो ज़्यादा बेहतर रहता है। ये जस्ट मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूँ कि इससे काफ़ी ज़्यादा BURNING SENSATION, जो कि काफ़ी दिनों से परेशान है, लाइकन प्लानस है, माउथ में किसी टाइप का बर्निंग माउथ सिंड्रोम है। और एक और इम्पॉर्टेंट सूचना कि कभी भी माउथ में स्टेरॉयडल क्रीम्स या फिर स्टेरॉइड्स ना लें अनटिल अनलेस बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है या फिर आपको कोई ऑटोइम्यून या फिर वेसिकोबुलस लीजन्स जैसे कि पेम्फिगस, साइकेट्रिकल पेम्फिगॉइड, ये सब जिसमें छाले बड़े बड़े पड़ जाते हैं, आप बिल्कुल भी पेशेंट नहीं खा पाता है। इनफैक्ट कोएंजाइम क्यू टेन तो H I V patients and hepatitis severe disease में भी दिया जाता है, कैंसर पेशेंट्स के एंड स्टेज पेशेंट्स में भी दिया जाता है ताकि इम्प्रूवमेंट आ सके। तो एक एग्जांपल देता हूँ मैं, एक पेशेंट को मैंने दिया था जिसका डिस्प्लेसिया आया था, मॉडरेट डिस्प्लेसिया लोअर लिप में, एंड टू माई एस्टॉनिशमेंट, मतलब कि उसका लीजन्स बहुत रिड्यूस हो गया। एक और पेशेंट को मैंने दिया था, वो जानती भी हैं, उनका नाम सुषमा है, उनको मैंने दिया था कोएंजाइम क्यू टेन एंड उनका थ्री मंथ्स के अंदर जो टांग में जो वाइट लेयर थी, परत थी, वो काफ़ी कम हो गई। मैं इंस्टाग्राम में ये सब पिक्चर्स डालता रहता हूँ, बिफोर एंड आफ्टर के भी अब से डालूँगा, तो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल और बेनिफिशियल रहा है। तो देखिए, मैं किसी ब्रांड को सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ, ये ब्रांड नहीं है, ये केमिकल नेम है। तो इस ब्रांड, इस केमिकल के नेम का आप कोई भी मेडिसिन लीजिए मार्केट में, बहुत सारे अवेलेबल हैं। और हाँ, इसकी कॉस्ट थोड़ा ज़्यादा है, इसकी कॉस्ट अराउंड फिफ्टी रुपीज़ पर कैप्सूल आती है।
तो काफ़ी दिन से सोच रहा था कि ये वीडियो इस पर्टिकुलर टॉपिक पर बनाऊँगा तो बना नहीं पा रहा था। तो आप ज़रूर ट्राई करें कोएंजाइम क्यू टेन। अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप मैसेज कर सकते हैं नीचे। और टाटा वन एम जी में अवेलेबल है और जितने भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं मेडिसिन के उसमें अवेलेबल है, ओवर द काउंटर भी अवेलेबल होती है ये मेडिसिन और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। थोड़ा बहुत डिजीनेस या फिर थोड़ा बहुत गैस्ट्रिक इरिटेशन करवा सकता है ये मेडिसिन, हालांकि ये बहुत ही बहुत ही नेग्लिजिबल है, नहीं होता है। 95% ऑफ द पेशेंट्स में मैं सुनता हूँ कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप ये मेडिसिन ट्राई करें। अगर आप और भी मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो you can follow me in Instagram Sai underscore dental. I hope you like this video. Till then take care, bye bye, good night.